जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 9 October 2020 को इंडिया ने एक new generation anti radiation missile, जिसे Rudram भी कहते हैं, को Odisha के Wheeler Island के पास सक्सेसफुली टेस्ट किया। Rudram missile एक air to surface missile है, जो कि इंडिया की एक बहुत ही यूनिक missile है, जिसे स्पेशली enemy radars को डिस्ट्रॉय करने के लिए बनाया गया है, ताकि किसी भी वॉर या बालाकोट जैसी सर्जिकल स्ट्राइक में दुश्मन के राडार indian air force के फाइटर जेट्स को टारगेट करने से पहले ही डिस्ट्रॉय कर दिए जाएंगे। आज के इस Guarding India के वीडियो में हम आपको Rudram missile के सभी फीचर्स के बारे में विस्तार में बताएंगे, बट उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लग रही है तो जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब वाले लाल बटन को दबाकर बेल नोटिफिकेशन वाले आइकन को इनेबल कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। Rudram missile की बात करने से पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि राडार बैटल्स और कॉन्फ्लिक्ट्स में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि इन्हें enemy fighter jets, ships और ग्राउंड मूवमेंट्स को ट्रैक करने के लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा राडार को enemy air defence systems में भी यूज किया जाता है, और अगर हम अपने दुश्मन देश के एयर डिफेंस राडार्स को डिस्ट्रॉय कर दें तो indian air force के फाइटर जेट्स कहीं भी और कभी भी अटैक कर सकते हैं। दुश्मन के एयर डिफेंस को डिस्ट्रॉय करने के इस मिशन को एयरफोर्स के लैंग्वेज में suppression of enemy air defences यानी S E A D SEAD mission कहा जाता है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सीड मिशन किसी भी एयरफोर्स का सबसे खतरनाक मिशन माना जाता है, क्योंकि इसमें आप दुश्मन के एयर डिफेंस राडार और एयर डिफेंस missile सिस्टम को बार-बार प्रोवोक करते हैं, यानी उकसाते हैं, ताकि वो हमारे फाइटर्स को ट्रैक करके और उन पर अटैक करे। किसी भी सीड मिशन की सक्सेस एक अच्छी anti radiation missile पर डिपेंड करती है। और इससे पहले indian air force के पास Russian K H thirty one P anti radiation missile थी, जिसे indian air force के sukhoi 30 mki और मिग 29 यूपीजी फाइटर्स से फायर किया जाता था। लेकिन इंडिया की K H thirty one P missile, जिनकी रेंज लगभग 110 किलोमीटर है, पुरानी हो रही थी और इसीलिए indian air force ने अमेरिका से 1500 A G M eighty eight G, जिसे हम हार्म missile भी कहते हैं, परचेस करनी चाहिए थी। लेकिन डील फाइनल हो पाती इससे पहले ही डीआरडीओ ने indian air force की K H thirty one P missile को रिप्लेस करने के लिए Rudram missile को डेवलप कर लिया है। Rudram, जिसे new generation anti radiation missile भी कहा जाता है, एक बहुत ही एडवांस missile है, जिसे enemy radars और मिलिट्री communication centers को डिस्ट्रॉय करने के लिए स्पेशली बनाया गया है। Rudram missile की रेंज लगभग 100 किलोमीटर से 250 किलोमीटर तक होती है, जो कि इसके लॉन्च altitude पर भी डिपेंड करती है। Rudram missile को 500 मीटर से लेकर 15 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर उड़ते fighter jet से आसानी से लॉन्च किया जा सकता है। Rudram missile में लॉक ऑन बिफोर लॉन्च और lock on after launch modes दिए गए हैं, जिससे ये missile बिना enemy radars पर टारगेट लॉक किए भी लॉन्च की जा सकती है। Rudram missile में दो तरह के गाइडेंस सिस्टम लगाए गए हैं। अपने फ्लाइट के पहले फेज में Rudram missile inertial navigation system यानी I N S American global positioning system यानी जीपीएस और इंडियन नाविक सैटेलाइट गाइडेंस के कॉम्बिनेशन का यूज करती है। अपनी फ्लाइट के सेकेंड फेज में Rudram missile एक पैसिव होमिंग हेड यानी पीएचएच सीकर का यूज करती है। ये passive homing seeker enemy radar के सिग्नल को डिटेक्ट करके missile को गाइड करने के लिए यूज करते हैं, जिससे Rudram missile सीधे enemy रडार को हिट करे। इस पैसिव होमिंग सीकर को डीआरडीओ की डीआरडीएल लैब ने डेवलप किया है और ये 100 किलोमीटर दूर से ही enemy रडार सिग्नल्स को पकड़ लेता है। Rudram missile एक सिंगल स्टेज missile है जिसका वेट लगभग 140 किलोग्राम होता है। इस missile की डिजाइन इंडिया के अस्त्रा missile, जो कि एक एयर टू एयर missile है, से बहुत मिलता है। अस्त्रा missile की तरह ही इसमें क्रूसीफॉर्म विंग्स लगाए गए हैं, जो कि इस missile की मैनूवरेबिलिटी को और भी बढ़ा देते हैं। Rudram missile में एक variable thrust वाली dual-pulsed solid rocket motor लगाई गई है, जिससे ये missile मैक 2 यानी 2470 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ती है। फाइनली अपने टारगेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए Rudram missile में एक प्री फ्रैगमेंटेड वॉरहेड लगाया गया है, जो कि ऑप्टिकल प्रॉक्सिमिटी फ्यूज से एक्टिवेट होता है। आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि 2016 के एक टेस्ट में Rudram missile ने 100 किलोमीटर दूर से लॉन्च होने के बाद भी अपने टारगेट राडार को 10 मीटर के एक्यूरेसी से हिट किया था। इसलिए Rudram missile से बचना दुश्मन राडार्स के लिए बहुत ही मुश्किल होगा। अभी तक के सभी टेस्ट में Rudram missile को indian air force के sukhoi 30 mki फाइटर्स से लॉन्च किया गया है और आने वाले समय में इसे indian air force के बाकी फाइटर्स जैसे कि दसाल्ट राफेल, दसाल्ट मिराज 2000, जगुआर और हाल तेजस में भी लगाया जाएगा। फाइनली टीम Guarding India की तरफ से मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि अपने एडवांस्ड पैसिव होमिंग सीकर, तेज स्पीड और लॉन्ग रेंज के चलते Rudram missile enemy radars के लिए एक बहुत ही खतरनाक वेपन साबित होगी और किसी भी वॉर में एक इफेक्टिव राडार किलर वेपन साबित होगी। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहां पर एंड करते हैं। अगर आपको हमारी प्रेजेंटेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम इसी तरह डिफेंस से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। मिलते हैं आपसे फिर नई वीडियो में। जय हिंद।